Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज का हमारा topic structure and stereochemistry of alpha amino acid. ठीक है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी जो अमाइनो एसिड्स की होती है बच्चों, वो होती है हमारी अल्फा अमाइनो एसिड, क्योंकि सारे प्रोटीन्स पेप्टाइड्स का जो एंड प्रोडक्ट होता है ना, हाइड्रोलिसिस करने में जो सबसे लास्ट आपको प्रोडक्ट मिलता है वो हमारा अल्फा अमाइनो एसिड ही होता है। क्लियर हो गया? देखिए अमाइनो, देखिए among various type of amino acids, alpha amino acids are the most important because they are the end product of the hydrolysis of peptides and proteins. Clear? Then ये बात आपको मैंने अभी बताई थी। Then the majority of naturally occurring amino acids have the amino group attached to the alpha carbon. ठीक है, तो नेचुरली अकरिंग जितने भी अमाइनो एसिड्स होते हैं उसमें सबसे मेजॉरिटी में आपके अल्फा अमाइनो एसिड ही होते हैं। ठीक है, इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट क्लास बन जाती है। देन देखिए, with very few exception the alpha carbon also, also bears a hydrogen atom. Thus most of the amino acids have a common structure unit like this. ये आपका एक कोई भी अमाइनो एसिड है, इसका एक कॉमन स्ट्रक्चर है। ठीक है, कॉमन स्ट्रक्चर मीन देखिए यहाँ पे आपका क्या है, C double O H, C H और N H two group. Clear? तो ये आपका अमाइनो एसिड दोनों पार्ट हो गया, और ये क्या है यहाँ पर कोई आर ग्रुप है। ठीक है, और ये रहा आपका अल्फा कार्बन। अल्फा कार्बन में एक हाइड्रोजन होता है, एक आर ग्रुप होता है, एक आपका सी डबल ओ एच होता है और एक आपका एन एच टू होता है। ठीक है, अब आर ग्रुप को डिफाइन करना है। जैसे जैसे आर ग्रुप चेंज होता जाएगा आपके अमाइनो एसिड भी चेंज होते जाएंगे, मतलब आपको नए नए एग्जाम्पल्स इनके मिलते जाएंगे। क्लियर है? देखिए ये रहा ग्लूटामिक एसिड। ठीक है, देखो कैसे ये रहा आपका, देखो इतना वाला पार्ट बच्चों आपका बिल्कुल कॉमन है, यस, और ये आपका आर ग्रुप है यहाँ से। ठीक है, this is R group. R group क्या होता है, C H two, C H two, C double O H. ठीक है, then similarly aspartic acid, aspartic acid भी ऐसा ही कुछ है, ये रहा आपका aspartic acid, yes, C double O H, C H, N H two यहाँ से हो जाएगा, और ये आपका क्या हो जाएगा, आर ग्रुप। आर ग्रुप में यहाँ पे क्या है, C H two, C double O H, this is aspartic acid. Clear? Then all alpha amino acid except glycine possess a chiral alpha carbon atom can exist as enantiomers. ठीक है, जितने भी आपके अल्फा अमाइनो एसिड्स होते हैं ग्लाइसिन को छोड़कर सब में क्या होता है, कायरल कार्बन होता है, मतलब अल्फा कार्बन जो होता है कायरल होता है। ठीक है, मतलब सिंगल कायरल कार्बन वाले एटम होते हैं और वो क्या होते हैं, एक दूसरे के इनएंशियोमर्स होते हैं।
ठीक है, आप इनेंशियोमर जानते होंगे, आपने छोटी क्लास मतलब BSc फर्स्ट ईयर वगैरह में आपने देखा होगा। क्लियर। देन ये रहा आपका एस्पार्टिक एसिड। तो देखो ये रहा आपका कार्बोक्सिलिक एसिड और ये रहा आपका अल्फा कार्बन, यस, और ये रहा आपका एन एच टू। क्या है देखो एक दूसरे की मिरर इमेजेस हैं, देखो ऐसे दिखा रखा है डैश डैश डैश, तो ये क्या है एक दूसरे की मिरर इमेज है। और ये रहा इसका आर ग्रुप, ये और ये, ठीक। पूरे कंपाउंड, दोनों कंपाउंड जो मिरर इमेज बनाई है मैंने आपके सामने, उसमें डिफरेंस सिर्फ इस वाले एन एच टू और सी एच ग्रुप का ओरिएंटेशन का है, ठीक है। देखो इसमें इसका एच राइट साइड में है, इसका लेफ्ट साइड में है, ठीक है। ये दोनों कंपाउंड एक दूसरे की मिरर इमेजेस हैं और कैसी है, non superimposable mirror images है। क्लियर हुआ, कायरल है। देन देखिए all amino acids, alpha amino acids, ठीक है, isolate from human proteins have the L configuration. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। क्लियर। तो ह्यूमन प्रोटीन्स जो है कौन सा अमाइनो एसिड देता है, तो अल्फा, अ, कौन सा अल्फा अमाइनो एसिड देता है, वो बात तो क्लियर है, बट एल कॉन्फ़िगरेशन में देता है। Yes, L configuration, D configuration आपने पहले पढ़ा है, BSc फर्स्ट ईयर में आपने देखा होगा, छोटी क्लास में हमने देखा है। देन देखो क्या होता है, मैं एक बार और बता देता हूँ आपको। जैसे ये रहा आपका सी डबल ओ एच, ये रहा आपका कायरल कार्बन और ये रहा आपका आर ग्रुप, ठीक है। अब अगर आपका ये जो सी एन एच टू और एच जो ग्रुप्स हैं आपके दो, यस, तो ये क्या है, अगर आपका N H two left side में होता है, ठीक है, लेफ्ट साइड में अगर एन एच टू होता है तो उसे आप क्या बोलेंगे बच्चों, एल फॉर्म। दिस, ये कहाँ आपका लेफ्ट साइड में है, ठीक है, लेफ्ट साइड में है, तो इसे क्या बोलेंगे हम लोग, एल फॉर्म, कैपिटल एल, ठीक है। और अगर बाई चांस मैं इसी को ऐसे कुछ बना दूँ, देखिए मैं यहाँ इसको ड्रॉ कर रहा हूँ, ये रहा आपका सी ओ ओ एच कुछ इस तरीके से, यहाँ पे आपका क्या है एच, और ये आपका है आपका एन एच टू, और यहाँ पे क्या है बच्चों आपका आर ग्रुप, ठीक है। तो इसमें आपने क्या देखा कि आपका जो एन एच टू ग्रुप है वो कहाँ पर है बच्चों, राइट साइड में है, राइट साइड, ठीक है। और राइट साइड में होगा तो क्या हो जाएगा, डी फॉर्म, इसे बोलते हैं अपन लोग डी फॉर्म, कैपिटल डी, ठीक है। तो ये आपकी एल फॉर्म हो गई और आपकी एक क्या हो गई आपकी डी फॉर्म, ये आपकी डी फॉर्म हो गई। क्लियर हुआ, एक लेफ्ट साइड में है तो एल फॉर्म, अगर N H two group left side में रहता है तो एल फॉर्म और राइट साइड में रहता है तो डी फॉर्म। आपने सेम चीज़ें आपने पहले पढ़ी होंगी बच्चों कार्बो कार्बोहाइड्रेट्स के लिए, ठीक है। आप उसमें क्या देखते थे, ओ एच ग्रुप देखते थे, ठीक है। अगर कुछ ऐसा है, ठीक है, और लाइक यहाँ पे सी एच ओ है, यहाँ पे C H two O H है, अगर आपने देखा कि आपका जो ओ एच है वो राइट साइड में है तो ये डी फॉर्म हो जाती थी, अगर ओ एच आपका लेफ्ट साइड में आ जाता था तो एल फॉर्म आ जाती। क्लियर हुआ, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी लगेगा।
देखिए, out of 100 amino acid only 20 amino acids play a vital role in the living system. Clear हो गया? All living species are able to synthesize amino acids. The human system is capable of synthesizing 12 amino acid. ठीक है, आपने ये देखा टोटल में से 100 out of 100 20 amino acids play करती है विटल रोल, ठीक है, लिविंग सिस्टम में। और जितनी भी लिविंग सिस्टम्स होती हैं, लिविंग स्पीसीज होती हैं, वो सारे अमाइनो एसिड्स को सिंथेसाइज कर सकती है, ठीक है। और जो ह्यूमन सिस्टम है वो कैपेबल होता है 12 टाइप के अमाइनो एसिड्स को सिंथेसाइज करने के लिए, ठीक है, इन इट्स मेटाबॉलिक सिस्टम, ठीक है। तो रिमेनिंग 8, अब, आउट ऑफ 20 में से 12 तो सिंथेसाइज कर ले रहा है, but the remaining 8 amino acid must be supplemented through diet, ठीक है। और आपने पहले भी पढ़ा होगा, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसेंशियल अमाइनो एसिड। जब आपको मैंने इसेंशियल और नॉन इसेंशियल अमाइनो एसिड्स पढ़ाया था, आपको मैंने बताया था इसेंशियल अमाइनो एसिड्स वो होते हैं हमारे लिए जो क्या करते, करते हैं, हम हमारी बॉडी उसको प्रोड्यूस नहीं कर पाती, हम उसको अपनी डाइट में, अ, इंक्लूड करते हैं, ठीक है। और नॉन इसेंशियल हमारी बॉडी प्रोड्यूस कर लेती है, तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है उसको extra source of extra source of इसका अमाइनो एसिड्स हमें उसकी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। देन क्या लिखा है, called as essential amino acid because the cells in human system can not synthesize them, ठीक है। देखिए इनके कुछ स्ट्रक्चर्स हैं, कैसे कैसे आर ग्रुप को मैं यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ। वो जो 8 टाइप के अमाइनो एसिड्स हैं मैं आपको यहाँ पे उसको बता देता हूँ। देखिए स्ट्रक्चर, ये नेम, एब्रीविएशन और आर, क्योंकि इतना बड़ा नेम होता है इनका या फिर स्ट्रक्चर आप बार बार नहीं लिख सकते ना, तो हम इसके लिए शॉर्ट फॉर्म्स एब्रीविएशंस को यूज़ कर लेते हैं। क्लियर। देखिए फर्स्ट वाला ये रहा आपका C H three C H C H three N H two C H C double O. देखो आपको पता है हम लोग पढ़ रहे हैं अल्फा अमीनो एसिड, तो इतना पार्ट तो बच्चों हमारा इसमें कॉमन रहने वाला है, ठीक है। बस चेंज हमारा ये होता है आर ग्रुप, ठीक है, एक आर ग्रुप, और आर ग्रुप को बच्चों यहाँ पर आप डिफाइन कर लेंगे, ठीक है। ये जो यहाँ से जो आप इसको ब्रेक करेंगे तो ये वाला जो पार्ट आपको आर ग्रुप मिल रहा है ये रहा वो आर, ठीक है। आप चाहो इसे कंप्लीट करना तो आप इसमें C H C O O H और एन एच टू यहाँ पर भी लगा सकते हो। क्लियर हो गया, ठीक है। तो देखिए, तो फर्स्ट हमारा है वैलिन, इसका शॉर्ट फॉर्म द एब्रीविएशन हम यूज़ करते हैं वी ए एल। अगर कहीं आपको कंपाउंड में ये लिखा है तो आप समझ जाएंगे कि हम वेल, वैलिन की बात चल रही है। क्लियर। देन हमारा आता है ल्यूसीन, सेकंड नंबर में ल्यूसीन। देखो ल्यूसीन में भी ये वाला पार्ट तो कॉमन है क्योंकि alpha carb alpha amino acid है तो वो तो कॉमन रहना ही है सब में, यस। ये क्या है हमारा ल्यूसीन। देन ल्यूसीन, इसका शॉर्ट फॉर्म एल ई यू, ठीक है। आर, आर ग्रुप को पता है, इस वाले पार्ट को जो मैंने कवर किया हुआ, इस वाले पार्ट को छोड़कर जो रिमेनिंग पोर्शन आपका आ रहा है लाइक दिस, ये वाला, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, आर ग्रुप। देन थर्ड आइसोल्यूसिन, ठीक है, आइसोल्यूसिन, तो ये इसका स्ट्रक्चर ये रहा और ये रहा इसका आर ग्रुप, ठीक है, ये आपने यहाँ पे आर ग्रुप बना देना है, ठीक है। देन फोर्थ है आपका थ्योरीन, ठीक है, थ्योरिनिन, ये क्या है, इसका short form T H R, ये रहा इसका मेन फंक्शनल ग्रुप और ये रहा इसका आर ग्रुप। यस, इसमें देखो एक हाइड्रोक्सी ग्रुप आ जाता है, ठीक है। तो सेम टू सेम आपने यहाँ बहुत सारे हैं, तो आप इन सभी को नोट करेंगे अपनी कॉपी में, क्योंकि ये सारे के सारे क्या हैं, आठ, एट टाइप के हैं जो हमारी बॉडी प्रोड्यूस नहीं कर पाती है, जो हमें अपनी डाइट में लेने पड़ते हैं, ठीक है। मिथियोनिन, फिनाइल एलानिन, है ना, ये इनकी शॉर्ट फॉर्म रही और ये रहा आपका इसका स्ट्रक्चर। आपको पता है ये वाला पार्ट इसमें कॉमन है और ये क्या है आपका आर ग्रुप है। क्लियर है। Seventh tryptophan, T R P short form, then lysine, ठीक है, ये रहा इसकी short form L Y S, ठीक है। तो ये रहा आपका कॉमन पार्ट और ये रहा इसका एल्काइल पार्ट, ये रहा इसका कॉमन पार्ट और ये रहा इसका एल्काइल पार्ट। क्लियर ना? तो देखो आपने आर ग्रुप को डिफाइन करना है तो ये, ठीक है। आपसे कहीं पूछ सकता है कि लाइसिन जो है उसमें जो आपका आर ग्रुप है वो क्या होता है, यस, तो आपको बताना पड़ेगा क्या होता है बच्चों, सी एच टू का होल फोर और एन एच टू, ये आपका वो आर ग्रुप है और ये तो कॉमन है, ये तो हर किसी में मिल जाएगा आपको। क्लियर हुआ? तो देखा आपने, ये हमारे एट टाइप के एसेंशियल अमाइनो एसिड्स थे जो आपको अपनी क्या करेंगे, अपनी डाइट में आपको इनको शामिल करना पड़ता है, ठीक है। क्लियर हो गया? तो यही तक था हमारा क्लास। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ।